हेलो एवरीवन, मैं Priyanka Verma weekly news every Saturday में आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। जी हाँ, Spardha Prakashan का ये नया इनिशिएटिव है, the world belong to those who read. आज के संदर्भ में बिल्कुल सही है। आप जितना इन्फॉर्मेशन गैदर करेंगे उतना नॉलेज बढ़ेगा और आप एम्पावर्ड फील करेंगे। I am sure आप में से, अ, काफ़ी एस्पिरेंट्स रेगुलर बेसिस पे न्यूज़पेपर चाह कर भी नहीं पढ़ रहे होंगे और भी जितने सोर्सेज हैं न्यूज़ के वो आप नहीं पढ़ पा रहे होंगे। हमने सोचा क्यों ना आपका ये काम हम कर दें। आप सिर्फ शनिवार इवनिंग में कुछ समय बिताएं Spardha Prakashan के यूट्यूब चैनल पे और हमारे वीकली न्यूज़ एवरी सैटरडे ज़रूर देखें। इससे आपको पूरे वीक का Jharkhand का important current affairs news clipping मिल जाएगा। एक और इम्पॉर्टेंट बात, क्लिपिंग के साथ हमने हर स्लाइड पे एक क्वेश्चंस दिया है। मोरओवर हमारी कोशिश ये होगी कि मोस्टली हम क्लिपिंग के कैटेगरी जैसे पॉलिटी, हिस्ट्री, योजना, शिक्षा, खेल अवार्ड से क्वेश्चन फ्रेम करें और आप अपने आप को जज कर सकते हैं कि Jharkhand के किसी भी परीक्षा को देने के लिए आप कितने प्रिपेयर्ड हैं और अगर कोई वैक्यूम है तो उस पर फोकस करें। एक और महत्वपूर्ण सूचना, आपको संडे को वीडियो का पीडीएफ हमारे telegram channel पर मिलेगा आंसर के साथ। चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। Now don't waste your time and start watching.
Santali के लिए अंजन को साहित्य अकादमी युवा, दुगाई टुडू को बाल साहित्य पुरस्कार। किस साहित्यकार को बिनोद बिहारी स्मृति सम्मान 2023 प्रदान किया गया? A Ramdeen Pandey, B Anand Bihari Sharan, C Naresh Agarwal, D Amarnath Chaudhary. PG course के लिए क्रेडिट फ्रेमवर्क जारी। हाल ही में Jharkhand के किस निजी विश्वविद्यालय को नैक द्वारा ए ग्रेड दिया गया? ए अर्का जैन विश्वविद्यालय, जमशेदपुर, बी वाईबीएन विश्वविद्यालय, रांची, सी साईनाथ विश्वविद्यालय, रांची, डी बीआईटी मैसरा, रांची। जनजातीय सिनेमा के निर्माता निर्देशक को वित्तीय मदद देगी सरकार। चंपाई। Jharkhand मिसेस इंडिया कौन बनी? A Riya Tirkey, B Meenakshi Madhurya, C Deepika Sahu, D Priya Das. बार बिता हसा लागिड को बेस्ट फिल्म का खिताब। किसे सुभद्रा स्मृति सम्मान दिया गया? A Sarojini Lakra, B doctor Veena Pandey, C Mahasweta Devi, D Anita Rashmi.
राष्ट्रीय यूथ एथलेटिक्स में सुजाना लकड़ा को स्वर्ण, संदीप को रजत। Annual queen of international tourism 2023 का खिताब किसने जीता? A Riya Tirkey, B Priya Das, C Renu Sinha, D Angel Marina Tirkey. Serengda घाटी पर्यटन स्थल के रूप में होगी विकसित। स्पेन के त्रिबांगो में संपन्न यूथ कॉमनवेल्थ गेम्स में झारखंड की एथलीट आशा किरण बारला ने कौन सा पदक जीता? ए स्वर्ण, बी रजत, सी कांस्य, डी इनमें से कोई नहीं। ट्रांसजेंडरों को लिंग परिवर्तन के लिए टाटा स्टील दे रही दो लाख रुपए। झारखंड का कौन सा विश्वविद्यालय आदिवासी कला और संस्कृति का पर्यटन स्थल बनेगा? ए विनोबा भावे विश्वविद्यालय, बी सिदो कान्हू विश्वविद्यालय, सी कोल्हान विश्वविद्यालय, डी नीलांबर पीतांबर विश्वविद्यालय। अब सीएम एक लाख, मंत्री पैंतालीस हजार ज्यादा पाएंगे विधायकों का वेतन भत्ता भी अड़तालीस हजार रुपये बढ़ा। डिजिटल पुलिसिंग लागू करने वाला राज्य का पहला जिला कौन सा है? A Ranchi, B Bokaro, C Dhanbad, D Gumla. Ranchi के विकास ने सब जूनियर एशियन कुश्ती में जीता कांस्य। पुणे में संपन्न रोलरबॉल विश्वकप में झारखंड से किस खिलाड़ी ने भारतीय टीम का प्रतिनिधित्व किया? A Monu Gupta, B Mukesh Kumar Mukhi, C Shrikant Sahu, D उपरोक्त सभी। झारखंड के दो पहलवान भारतीय टीम में। तमिलनाडु के सिरुवचूर में para sitting volleyball federation of India द्वारा आयोजित फेडरेशन पैरा सीटिंग वॉलीबॉल प्रतियोगिता में झारखंड की महिला टीम ने कौन सा पदक प्राप्त किया? ए स्वर्ण, बी रजत, सी कांस्य, डी कोई नहीं। झारखंड सरकार रसोई गैस पर देगी सब्सिडी। नई दिल्ली में आयोजित एनएचएम की बैठक में झारखंड के लिए केंद्र सरकार ने राज्य में कार्यरत किन महिलाओं को ई स्कूटी देने की घोषणा की है? ए आशा कार्यकर्ताओं, बी जीविका दीदियों, सी साहिया बहनों, डी इनमें से सभी।
2030 तक 100 मिलियन टन कोयले का गैसीकरण। झारखंड राज्य के रोड इंफ्रास्ट्रक्चर पर वर्ष 2024 तक कितने करोड़ रुपए राशि खर्च किए जाएंगे? ए एक लाख करोड़, बी डेढ़ लाख करोड़, सी दो लाख करोड़, डी ढाई लाख करोड़। मुहरा झारखंड में अब 200 यूनिट तक बिजली मुफ्त। हाल ही में झारखंड सरकार के एक महत्वपूर्ण फैसले में राज्य के कुल कितने औद्योगिक क्षेत्रों का पुनर्निर्माण किया जाएगा? ए सिक्स, बी आठ, सी दस, डी बारह। शहीद पुलिसकर्मियों के आश्रितों को साठ लाख। 24 जनवरी 2024 को हुई झारखंड कैबिनेट की बैठक के अनुसार राज्य कर्मियों को बिना मोरगेज किए कितने रुपए राशि तक हाउसिंग लोन मिलेगा? ए तीस लाख, बी चालीस लाख, सी पचास लाख, डी साठ लाख। रांची की आद्या बुधिया ने जीता पाकिस्तान में गोल्ड। झारखंड की किस जिला की आद्या बुधिया का चयन तीसवीं Asian junior individual squash championship के लिए किया गया? A Dhanbad, B Bokaro, C Godda, D Ranchi. सकारात्मक प्रभाव वाले संस्थानों की शीर्ष सूची में एक्सएलआरआई। प्रतिष्ठित पत्रिका इंडिया टुडे के survey best college of India में झारखंड के किस संस्थान को दूसरा स्थान मिला है? A BIT Mesra, B CIT, C RVS college, D इनमें से कोई नहीं। 33 लाख लोगों को 15 लाख तक की इलाज की सुविधा। 3 नवंबर 2023 को हुई राज्य कैबिनेट की बैठक के अनुसार दिवाली के उपलक्ष्य में किस योजना की सहायता से राज्य के सभी टोला और घरों तक बिजली पहुंचाने का लक्ष्य रखा है? ए मुख्यमंत्री उज्जवल झारखंड, बी उज्जवल झारखंड योजना, सी मुख्यमंत्री विद्युतीकृत राज्य योजना, डी रोशन झारखंड योजना। संसद की शोभा बना जमशेदपुर के मोहन का टेराकोटा। बोदाम प्रखंड के विकास माहली ने नई दिल्ली में आयोजित राष्ट्रीय कला उत्सव में झारखंड का प्रतिनिधित्व करते हुए लोक नृत्य में कौन सा स्थान हासिल किया? ए पहला, बी दूसरा, सी तीसरा, डी चौथा।
तीसरी बार हेमंत सरकार। झारखंड के पूर्व मुख्यमंत्री रघुवर दास को किस राज्य के नए राज्यपाल नियुक्त किया गया है? A Assam, B Tripura, C Telangana, D Odisha. नए चीफ जस्टिस सारंगी ने ली शपथ केस की सुनवाई की। झारखंड सरकार द्वारा किसे अल्पसंख्यक आयोग का अध्यक्ष बनाया गया? A Hidayatullah Khan, B Shamsher, C Jyoti Singh, D Champai Soren. Avinash ने संभाला अपर मुख्य सचिव का पदभार। हाल ही में आयकर विभाग का लोक अभियोजक के रूप में किसे नियुक्त किया गया? A Vinod Singh, B Nalin Soren, C Menka Sardar, D Priyaranjan Kumar.